Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. We are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 13th February 2024. 13 फरवरी 2024 का The Hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि please do like the video. Video को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें, लाइक कर लिया करें, शेयर कर लिया करें, कमेंट कर लिया करें। कितना टाइम लगता है, क्वेश्चन पूछता हूँ मैं, उसका आंसर कर दिया करो इसी बहाने। तो that is the first thing. Second thing है, जिनको लगता है कि उनका currentaffairs या फिर सी सैट पोर्शन वीक है फॉर द 2024 एग्जामिनेशन, वो हमारी website the exams made simple में आकर के temsias का currentaffairs या फिर सी सैट कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। सी सैट कोर्स हो चाहे currentaffairs कोर्स हो, दोनों बेस्ट बन रहे हैं अपनी तरफ से, और आप लोग को इसके अलावा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं रहेगी फ्रॉम दैट पार्ट। हाँ, प्रैक्टिस आप ज़रूर करते रहिएगा, तभी ऑब्वियस सी बात है सक्सेस मिलेगी। लेकिन अगर आपने इन दोनों कोर्सेज को पढ़ लिया तो इसके बाद currentaffairs के पॉइंट ऑफ व्यू से और सी सैट के पॉइंट ऑफ व्यू से आप फ्री हो सकते हैं, है ना, as long as you practice hard. तो स्टार्ट करते हैं आज का एनालिसिस। सबसे पहले जो हम करते हैं कोट ऑफ द डे। पहला कोट है, life is a journey of constant becoming, we are not defined by our destination but by the transformative experience along the way. तो यहाँ पे वही वाली बात है कि जर्नी जो होती है is better than the destination, and जो लर्निंग एक्सपीरियंसेस आपको जर्नी में मिलते हैं वो आपको इंसान बनाते हैं। दैट इज द, uh, आपका जो पूरा पूरा एग्जिस्टेंस है, that is the culmination of that journey, जो ट्रांसफॉर्मेटिव जर्नी आप करते हैं। तो it's a very good quote, it can be asked in essay, it can be asked in mains ethics portion, कहीं पे भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला सवाल है, consider the following statements with respect to the water prevention and control of pollution amendment bill 2024। अब देखो पहला स्टेटमेंट कह रहा है it will apply to all the states that are involve in river interlinking projects. दूसरा लिखा है the bill decriminalises several violations and instead impose penalties. तो आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, one only, two only, both है, नन। अच्छा सवाल है, मैंने आपको पढ़ाया था वैसे ये सारी चीज़ें। The correct answer is second is correct, first is wrong, है ना। अ, कि-, केवल अभी दो स्टेट्स में लागू हो रहा है एंड यूटीज में, एंड आई थिंक हिमाचल प्रदेश एक स्टेट है, राजस्थान दूसरा स्टेट है, तो ऐसा कोई इंटरलिंकिंग का तो अलग से एस्पेक्ट नहीं आया था, तो पहला गलत है। अच्छा, 1974 में जब water prevention and control of pollution act आया था तो वो भी अभी तक सारे पैन इंडिया प्रोजेक्ट नहीं है, मतलब वो आप-, पूरे इंडिया में सारे स्टेट्स में लागू नहीं होता, वो भी कुछ लिमिटेड नंबर ऑफ स्टेट्स में ही लागू रहता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। दूसरा स्टेटमेंट सही है कि जो पन-, मतलब जेल टर्म था उसको हटा करके पेनल्टी इंपोज कर दी गई है, ठीक है ना। दूसरे सवाल पे आते हैं, consider the following statements with respect to palaeo proxies. अब आपको अगर currentaffairs का एनालिसिस पता हो, मैंने आपको ये पैलियो प्रॉक्सी कल ही बताया है, है ना, कल बताया था ना पैलियो प्रॉक्सीज आपको, मैंने कहा था केवल इतना जान लो पैलियो प्रॉक्सीज क्या होते हैं तो हो जाएगा काम। तो देखो इसमें पहला स्टेटमेंट कह रहा है they are tools that scientist use to reconstruct past climate and environmental condition, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं, they are direct evidences of temperature change with respect to the baseline temperature.
आपको बताना है कि कौन सा इनकरेक्ट है, which of the following is incorrect, one only, two only, both या नन। देखो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, मैंने आपको कल बताया था ना कि एक किसी चीज़ को का केमिकल अंदर का केमिकल मेथड के थ्रू फिर वो past climate past climatic temperature and ये सब रिकंस्ट्रक्ट करते थे। तो पहला स्टेटमेंट सही है। आ, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। ये पैलियो प्रॉक्सी हो, प्रॉक्सी का मतलब मैंने कल बताया था ना इनडायरेक्ट है, ये डायरेक्ट वे नहीं है टेम्परेचर ज्ञात करने का, इट्स अ इनडायरेक्ट मेथड, इसलिए दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा कि लिखा है डायरेक्ट एविडेंस ऑफ टेम्परेचर, इसीलिए तो प्रॉक्सी शब्द यूज हो रहा है। पैलियो मतलब पास्ट और प्रॉक्सी मतलब दूसरे तरीके से, मतलब डायरेक्ट एविडेंस उसका ना लेकर के किसी दूसरे तरीके से आप कर रहे हैं, तो पैलियो प्रॉक्सी। देखो इसलिए लिखा है यहाँ पे it is still only indirect evidence of temperature change with respect to a baseline temperature, है ना। यहाँ पे देखो दोनों का मतलब भी लिखा है कि पैलियो का मतलब होता है पास्ट, है ना। तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं हैप्स, हैप्स टेक्नोलॉजी, ये भी मैंने आपको पढ़ाया है। It's a significant potential for India's national security for its ability to. अब यहाँ पे लिखा है क्या क्या कर सकता है, तो पहला लिखा है provide real time imagery and data acquisition across vast border regions. दूसरा लिखा है it offer improved communication infrastructure in remote areas. तीसरा लिखा है conduct high altitude reconnaissance mission beyond enemy detection range. And D लिखा है ऑल ऑफ द अबव। तो देखो बहुत आसान सवाल है ये, इसका आंसर है D all of the above. HAPS याद है आपको? हैप्स सिस्टम मैंने आपको बताया था, and high altitude pseudo satellite vehicle बोलते हैं, high altitude pseudo satellite vehicle. और सी एस आई आर की जो एन ए एल है यानी कि नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी, उसने कंप्लीट किया है इसका test solar powered pseudo satellite का। तो ये आपको याद है टावर्स इन द स्काई के रूप में मैंने आपको पढ़ाया था, towers in the sky, five G signal और ये सब बीम करने के लिए, इसीलिए तो लिखा है सेकंड वाला कि इम्प्रूव्ड कम्युनिकेशन। और हाई एल्टीट्यूड रिकनाइसेंस तो रहेगा, स्ट्रेटोस्फीयर में ये रहेगा, है ना, स्ट्रेटोस्फीयर में कमर्शियल कमर्शियल फ्लाइट्स के भी ऊपर रहेगा ये, तो काफ़ी ऊपर रहेगा, तो हाई एल्टीट्यूड रिकनाइसेंस मिशन भी कर सकता है, रियल टाइम इमेजरी भी दे सकता है, ऑब्वियसली बात है। All these things are there. I hope you got clarity regarding all these things, आपको समझ में आ गया होगा। अब ये एक न्यूज़ है जो हिंदू में आज के एनालिसिस में नहीं है, लेकिन फिर भी न्यूज़ में थी। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो जो है उसने इंटरनेशनल ड्रग कार्टेल जो है उसको बस्ट किया है। और ये इंटरनेशनल ड्रग कार्टेल जो था ये दिल्ली, राजस्थान, पंजाब एंड दुबई ऐसी जगहों पे लिंक्स थे इसके। इसके अलावा इसमें म, म, ये म, म, जो मेथामफेटामाइन है, ये मेथ जिसको बोलते हैं ना, मेथ है ना, आपने ब्रेकिंग बैड देखा होगा तो आपको पता होगा। तो मेथाम मेथामफेटामाइन या मेथ, इस इसका बेसिकली ये लोग कार्टेल चला रहे थे। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के बारे में आपको बता दूं, it is constituted by the government of India 1986 under the narcotics drugs and psychotropic substances act 1985। तो एनडीपीएस एक्ट हमारे यहाँ 1985 का एनडीपीएस एक्ट जो कि narcotics drugs and psychotropic substances से डील करता है, उसके अंतर्गत नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो 1986 में बनाया गया था। ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आने वाली एपेक्स कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी है regarding the narcotics and drugs.
ठीक है ना। And the national policy on narcotics drugs and psychotropic substances जो है वो आर्टिकल 47 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो डीपीएसपी है वो कहता है कि state to endeavour to bring about prohibition of consumption except for the medical purposes of intoxicating drugs injurious to health. तो आर्टिकल 47 याद रखिएगा। And drug abuse control is the responsibility of the central government. And NDPS act जो था वो 1985 में आया था, उसके बारे में भी आप देख सकते हैं। I hope you got clarity regarding all these things, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आगे मूव करते हैं, आज के न्यूज़पेपर एनालिसिस की तरफ आते हैं फ्रॉम द न्यूज़पेपर इटसेल्फ। तो यहाँ पे आपको फ्रंट पेज की सबसे पहली सबसे बड़ी खबर जो है इंडिया के लिए भी जो बहुत अच्छी खबर है uh, वो है जो हमारे uh, कुछ ऑफिसर्स थे who were trapped in Qatar and इनको डेथ सेंटेंस दिया गया था। तो आज सात आठ इंडियंस थे वैसे, सात उनमें से रिटर्न हो चुके हैं, एक अभी आने बाकी हैं, तो he will also come surely very soon. And they are the Indian, uh, Indian officials, Indian Navy official veterans, and they have been in uh, Qatar for uh, I don't know how many years, but uh, they were in death row. उसके बाद इनकी डेथ रो की सेंटेंस हटाई गई और इनको uh, मतलब कुछ कुछ अलग अलग वेरिंग जेल टर्म प्रोवाइड किया गया था वहाँ का, लेकिन डिप्लोमेटिकली uh, हमारी जीत हुई है and these eight people are returning now to home. सात लोग इनमें से आ चुके हैं ऑलरेडी, एक और आने बचे हैं, he will surely come very soon. तो that is the thing which is there, which is very very good for us. यहाँ पे आपको एक दूसरी न्यूज़ आइटम दिखाता हूँ, retail inflation eased to three month low of 5.1%। तो यहाँ पे रिटेल इन्फ्लेशन की बात चल रही है कि थोड़ा कम हुआ है, है ना। तो यहाँ पे आपको एक ग्राफ दिख रहा होगा जनवरी 2022 से जनवरी 2024 तक का, है ना। This is the graph that you can see. And graph में देखो इस तरीके से है, ये रिटेल इन्फ्लेशन का ग्राफ है। तो आप देख सकते हैं कि बढ़ता घटता रहा है। अब ये कैसे क्वेश्चन पूछता है यूपीएससी? यूपीएससी जब क्वेश्चन पूछता है ना तो आपसे स्टेटमेंट वन देता है कि रिटेल इन्फ्लेशन जो है वो कंटिन्यूअसली डिक्लाइन हुआ है या रिटेल इन्फ्लेशन कंटिन्यूअसली इंक्रीज हुआ है 2022 से 2024 तक। तो इसलिए ये ग्राफ इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है कि रिटेल इन्फ्लेशन कंटिन्यूअसली डाउन हुआ है या रिटेल इन्फ्लेशन कंटिन्यूअसली अप हुआ है। जनवरी 2022 से जनवरी 2024 तक पिछले दो सालों में ही आपने देखा है कि ये बढ़ता घटता रहा है, तो इसलिए ये ग्राफ इंपॉर्टेंट है। तो कुछ नहीं करना है आपको, बस अब रिटेल इन्फ्लेशन का लिखो, ऐसा ऐसा ग्राफ बनाओ, 22 लिखो, 24 लिखो, लिखो कि ये इंक्रीज डिक्रीज होता रहा है, कोई कंटिन्यूस पैटर्न नहीं है। तो अगर आप तो यूपीएससी फंसाने की कोशिश करेगा तो आप कर लोगे। बाकी आपको दो टर्म पता है ना, ये एक हेडलाइन इन्फ्लेशन होता है, एक कोर इन्फ्लेशन होता है। हेडलाइन इन्फ्लेशन में फूड और फ्यूल दोनों होता है, इसलिए वोलेटाइल होता है। कोर इन्फ्लेशन में फूड और फ्यूल दोनों नहीं होता है, इसलिए वोलेटाइल कम होता है, ज़्यादा स्टेबल मेजर है, ठीक है। तो I hope you got clarity regarding that as well, आपको समझ में आ गया होगा। आगे मूव करते हैं और तो थोड़ा नीचे से देखते हैं, स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पे जो एक बड़ी खबर है वो है gas booming for unite UN COP twenty nine host Azerbaijan. तो U N F triple C का जो सी ओ पी ट्वेंटी नाइन होने वाला है, ट्वेंटी एट कहाँ पे हुआ था? दुबई यूएई में हुआ था, ठीक है ना। सी ओ पी ट्वेंटी नाइन जो है ये होने वाली कॉन्फ्रेंस अजरबैजान में। Now this conference will take place in Azerbaijan and it now Azerbaijan is basically historic cradle of oil and now it is a boomer for gas. Gas boom बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है अजरबैजान में। तो एक तरफ यहाँ पे देखो मेन जो न्यूज़ है वो क्यों आई है, न्यूज़ इसलिए आई है क्योंकि जो अजरबैजान है it is basically transitioning towards the fossil fuels, है ना। जहाँ पे एक तरफ पूरे वर्ल्ड में एक कॉल चल रहा है कि भाई you have to transition away from the fossil fuel, वहीं पे अजरबैजान में गैस का बूम हो रहा है। It is ramping up the gas production. देखो लिखा है Azerbaijan is ramping up its gas production, है ना। And now it is going towards the fossil fuel. और एक तरफ uh, ये होस्ट करने वाला है C O P twenty nine, so that there is a conflict of interest type of thing which you can see, है ना। इसके अलावा अजरबैजान में आपको पता होगा कि Azerbaijan touches the Caspian Sea also. Caspian Sea अगर आप कभी देखें कि कौन कौन टच करता है तो उसमें आपको मिल जाएगा, अजरबैजान में मिल जाएगा, है ना। एंड इसके अलावा अजरबैजान जो है ओपेक प्लस का मेंबर है। ओपेक के अलावा जो कंट्रीज ऑयल प्रोडक्शन करती रही हैं, जैसे रशिया हो गया या इस तरीके से अजरबैजान हो गया, they are called the members of OPEC plus. तो yes, Azerbaijan is a member of OPEC plus. बाकी ऑयल को पता ही है आपको कि ब्लैक गोल्ड कहा जाता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। And Azerbaijan has been very rich in that, it's it has been the cradle of oil and now it is booming its gas production as well. So that is the thing. India India examining reworking on Merchant Shipping Act. तो अब इंडिया जो है वो देख रहा है कि क्या हम Merchant Shipping Act को रिप्लेस करके नया ला सकते हैं कि नहीं ला सकते हैं। अभी जो एक्ट चल रहा है उसका नाम याद रखना है, एपोनिमस एक्ट ऑफ 1958 बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? Eponymous act of 1958। And the act is Merchant Shipping Act of 1958, ठीक है ना। इस एक्ट को क्या बोलते हैं? Merchant Shipping Act of 1958। And इसके अलावा जो प्रोविजंस हैं नाउ द जो दे आर बेसिकली अभी जो प्रेजेंट कंडीशन है वर्ल्ड की उसको मद्देनजर रखते हैं तो थोड़ा पुराना हो चुका है, ऑब्वियस सी बात है, पचास साठ साल पुराना हो चुका है। एंड uh, इसके अलावा इंटरनेशनल मैरीटाइम कन्वेंशन जो है याद रखिएगा, India is a party to International Maritime Convention, याद रखिएगा, है ना। India is a party to International Maritime Convention, ठीक है। एंड uh, इसके अलावा हम बात कर लेते हैं, देखते हैं और क्या क्या है। हाँ, Merchant Shipping का मतलब क्या होता है? Merchant shipping refers to the activities that are carried out for commerce rather than for defence और वॉरफेयर। तो merchant shipping is actually for commercial shipping. Commercial shipping जो है, कार्गो वार्गो इधर उधर ले जाना इधर आना, ये Merchant Shipping के अंतर्गत आता है rather than the defence and warfare. इसमें डिफेंस एंड वॉरफेयर नहीं आता है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे लिखा है the new provisions will look to include up to date international maritime conventions. And जो अभी हमारे जो up to date present commitments हैं, जैसे कि ईजियर रजिस्ट्रेशन ऑफ शिप्स हों, ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया के एंड कॉरपोरेट्स के, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप्स के, इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्रेशन हो सके वेसल्स का, ये सारी चीज़ें जो हैं अभी प्रेजेंट वाले एक्ट में नहीं है, तो उनको इंक्लूड करने की बात चल रही है, ठीक है ना। यहाँ पे देखो लिखा है propose under the new provisions is a three tier dispute resolution mechanism also. तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का थ्री टीयर मैकेनिज्म जो है वो भी लाया जाएगा। And it will look to solve the disagreement arising between the ship owners and salvors. तो जो शिप ओनर्स एंड सैल्वर्स हैं, सैल्वर्स मतलब कि those engaged in salvaging the ships lost at the sea, मतलब जो शिप खो जाते हैं उनको जो ढूँढने और सैल्व उनको जो उसका काम करते हैं उनको सैल्वर्स बोलते हैं। तो इनके बीच में जो डिस्प्यूट्स हैं या फिर seafarers and owners of masters और एजेंट्स ऑफ द शिप जो है उनके बीच के जो डिस्प्यूट्स हैं उनको सॉल्व करने के लिए three tier dispute resolution mechanism लाया जाएगा in the new new act. इसके अलावा एम्बिग्यूअस टर्म्स हैं जैसे अबैंडन्ड वेसल्स, इन सबको डिफाइन किया जाएगा। एंड न्यू रूल्स जो हैं they call for action against the unsafe vessels too. तो अनसेफ वेसल्स के अगेंस्ट मतलब, मतलब न्यू रूल्स जो हैं उसमें अनसेफ वेसल्स के लिए भी कुछ बनाए जाएंगे, ठीक है ना। And the central government has been empowered to direct the port authorities and others to take steps in respect of abandoned vessels. तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर रहेगी। In the new draft the central government will have the power to direct the port authorities and others to take steps in respect of abandoned vessels. तो अगर कोई अबेंडन्ड वेसल, वेसल है तो उस रिस्पेक्ट में क्या करना है ये सेंट्रल गवर्नमेंट बता सकता है टू द पोर्ट अथॉरिटीज, ठीक है ना। जो हमारा एक्ट रहा है अभी मैरीटाइम, वो मर्चेंट, इसका Merchant Shipping Act था, ये 1958 का रहा है, ये भी याद रखना, ठीक है। I hope you got clarity. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल है जिनके बारे में डिस्कस करना है। You can move ahead with me. यहाँ देखो लिखा है RuPay UPI rolled out in Mauritius and Sri Lanka. तो रुपे कार्ड्स और यूपीआई जो है इन दोनों को बनाया किसने? इसको एनपीसीआई ने बनाया। इंडिया में एनपीसीआई लिख लेना आप लोग, एनपीसीआई ने बनाया है। और ये बेसिकली, अ, अब यूज होगा मॉरिशियस में as well as in Sri Lanka, ठीक है ना। तो वहाँ पे हमारे जो फाइनेंशियल इंटीग्रेशन है with these countries that has increased now, Mauritius and Sri Lanka, and it will facilitate digital payments among the citizens of these three countries now, India, Sri Lanka and Mauritius. And Reserve Bank of India ने ये चीज़ अनाउंस की। अगर एक इंडियन ट्रेवलर है मॉरिशियस जाएगा, now he will be able to pay a merchant in Mauritius using UPI. Similarly अगर इस मॉरिशियन कोई ट्रेवलर, ट्रेवलर है वो इंडिया आता है तो वो भी अपने, uh, इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम्स ऐप जो है मॉरिशियस का इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम ऐप, तो उसके थ्रू ये पेमेंट कर सकता है। तो all this things are very good. ये एक इंटीग्रेशन ऑफ इकोनॉमीज है कहना चाहिए। इसके अलावा श्रीलंका भी हमारे साथ इन, ये डिजिटल इंटीग्रेशन हो रहा है, फाइनेंशियल इंटीग्रेशन हो रहा है digitally, and now they can also use their own cards and we can use our own, uh, UPI there, ठीक है। तो दैट्स अ गुड थिंग। यहाँ पे आपको जो स्क्रीन में दिख रहा है ये नदर्न लाइट्स हैं, दे आर अरोरा बोरियालिस, है ना। अ, बोरियल ही, बोरियल ही एक्चुअली ऊपर के लिए आता है, न, नदर्न लाइट्स के लिए, एंड बोरियल फॉरेस्ट भी होते हैं वैसे तो, but boreal is actually for the northern part. तो ऑरोरा बोरियालिस का they are known as the northern lights and they illuminate the sky. यहाँ पे ये कोलारी आर्कटिक सर्कल का जो पार्ट है वहाँ पे ये नदर्न लाइट्स देखने को मिल रही हैं। तो all this things are very good. Australis भी होता है, ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस, ऑस्ट्रेलिस के सदर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलता है। They are also the same lights and ऊपर जो नदर्न हेमिस्फीयर वहाँ पे बोरियालिस बोलते हैं और नीचे जो दिखता है उसको ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस बोलते हैं। अगली जो टॉपिक है वो है Weimar triangle to join hands against the disinformation. अब Weimar Triangle में याद रखिएगा तीन कंट्रीज आती हैं। Weimar Triangle में कौन सी कंट्रीज आती हैं? तीन कंट्रीज आती हैं। एक है जर्मनी, दूसरी है फ्रांस, तीसरी है पोलैंड। एक्चुअली Weimar Triangle क्या था? Weimar Triangle था 1991 में क्रिएट किया गया था उस समय, है ना। तो that was for enabling the concerted European action. जो यूरोपियन एक्शन को और ज़्यादा कंसर्टेड फॉर्म में करने के लिए Weimar Triangle बनाया गया था तीन कंट्रीज का, France, Germany and Poland. Now they are trying to join hands again. और Weimar Triangle जो ट्राई करेगा वो क्या ट्राई करेगा? In order to remove the disinformation. जो डिसइंफॉर्मेशन या रॉन्ग इन्फॉर्मेशन या फेक इन्फॉर्मेशन है उससे लड़ने के लिए Weimar Triangle दोबारा से जुड़ रहा है। तो that is the thing which is there, you can remember it, है ना, you can remember it very well. I hope you got clarity. आगे मूव करते हैं state of Indian economy today, article written by Subramanian Swamy. तो काफ़ी कुछ इन्होंने जिस पार्टी में है उसी के बारे में इन्होंने लिखा है, तो आप लोग थोड़ा पढ़ लीजिए। पहला फैक्ट इन्होंने लिखा है कि इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है वो डिक्लाइन की है कंटिन्यूसली 2016-17 से, and it has fell below 3.5% in the fourth quarter of twenty nine, twenty nineteen twenty, है ना। और ये कंटिन्यूस जो डिक्लाइन रहा है 7% से 3.5% तक, इसको एक्नॉलेज नहीं किया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो पहला तो पॉइंट उन्होंने उठाया कि भैया कहाँ जीडीपी बढ़ रही है, हर तरफ जीडीपी बढ़ेगी जीडीपी बढ़ेगी, लेकिन ये बढ़ नहीं रही है, कंस्टेंट कंटिन्यूसली डिक्लाइन हुआ है। सेकंड जो ऑथर ने पॉइंट उठाया वो ये उठाया कि जो गवर्नमेंट का वाइडली पब्लिसाइज्ड मुद्दा है विकास का या डेवलपमेंट मॉडल का, रियलिटी में हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ है। हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ क्या है मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअली 1950 से 1977 के बीच में जो कांग्रेस का टाइम पीरियड था, सोशलिस्टिक पीरियड था 1950 से 1977 के बीच का, उसको हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ कहा जाता है क्योंकि बहुत स्लो रेट ऑफ ग्रोथ था, है ना। It was a very slow growing growth rate in the economy, इसी को हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ कहा जाता है, ठीक है ना। तीसरा जो ऑथर ने टर्म उठाया, पॉइंट उठाया, वो ये कहा कि पीवी नरसिम्हा राव और मनमोहन सिंह का जो गवर्नमेंट था, that was the first instance जहाँ पे इंडिया ने अपना सोशलिस्टिक पाथ छोड़ा था, और उस समय जीडीपी की ग्रोथ रेट 6 से 8% के बीच में देखी गई थी, दैट वाज वेरी हाई, है ना।
एंड ये 91 से 96 और 2004 से 14 के पीरियड में जो था, तो यहाँ पे हमको देखने को मिला है कि किस तरीके से ग्रोथ ज़्यादा भी हो सकती है, but that is not the case right, वो केस अभी नहीं है। एंड द गवर्नमेंट है that has failed to structure the economic policy coherently. Author का कहना है ये policy has not been structured coherently and future में भी ऐसे ही रहेगा अगर इसी तरीके से चलता रहा, if the changes have not been made. ठीक है, इसके अलावा ऑथर ने ये कहा कि एक दो क्लेम ऐसे हैं जो कि आउटरेजियस क्लेम्स हैं, जैसे कि पहला 5 ट्रिलियन इकोनॉमी 2024 तक बनना, that is not possible, first thing. दूसरा उन्होंने कहा कि अगर आप 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनते हो तो इसका मतलब है कि आप अपनी जीडीपी को डबल कर दोगे इन 5 ईयर्स, है ना, नाइनटीन से 24 के बीच में। आ, लेकिन अगर जीडीपी को डबल करना है मतलब एनुअल ग्रोथ रेट आपको 15% के आसपास का चाहिए। सो पॉलिसी रिस्ट्रक्चरिंग आपने की नहीं है और आपने एम इतने बड़े बना रखे हैं, so that is not going to happen. ठीक है, तो ये भी पॉइंट ऑथर ने यहाँ पे उठाया है। Hope you got clarity regarding that as well. इसके अलावा ऑथर ने कहा कि हमको मिसलीड किया गया है एक पॉइंट में, जहाँ बोला गया कि अभी जीडीपी 6% प्लस है, बट ये मिसलीडिंग क्यों है? क्योंकि इसमें रिकवरी भी है, पुरानी रिकवरी भी की जा रही है ना, तो आप इसको ग्रोथ कैसे बोल सकते हो, है ना। So that is a thing which is there. I hope you got clarity. अगला आर्टिकल है जो हम डिस्कस करेंगे, global alliance to bridge the gender equity gap. अब यहाँ पे ग्लोबल अलायंस की बात चल रही है, तो न्यू दिल्ली लीडर्स डिक्लेरेशन जो हुआ जी ट्वेंटी के अंतर्गत इंडिया के प्रेसिडेंसी में, that is a testament to this commitment. सबसे पहले ऑथर ने बात की कि किस तरीके से इंडिया जो है वो एक तरीके से टॉर्च बियरर के रूप में आ रहा है Gender Equality के फील्ड में। एंड जी ट्वेंटी इंडिया की प्रेसिडेंसी में जो हुआ न्यू दिल्ली लीडर्स डिक्लेरेशन हुआ, उसमें the prioritization was on inclusion, at the center of focus area was socio economic empowerment, bridging the digital divide, driving climate action, ensuring food security, nutrition, health and wellbeing among others, है ना। तो ये वुमेन के केस में उनको सोशल एम्पावरमेंट देना है, डिजिटल डिवाइड उनको दूर करना है, एंड इसके अलावा फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है। Uh, all these things were there, they were advocated, and it was a women-led development. This was the focus was women-led development. इसके अलावा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जनवरी में जो हुआ, uh, उसमें India took the mission for gender equity several steps ahead with the launch of Alliance for Global Good Gender Equity and Equality. तो यहाँ पे इंडिया ने लॉन्च किया, याद रखिएगा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2024 जनवरी के में जो हुआ, वहाँ पे इंडिया ने Gender Equality के फील्ड में एक फोरम लॉन्च किया है। इसका नाम क्या है? Alliance for Global Good Gender Equity and Equality. It's a multi stakeholder initiative and it has placed India in the center stage for accelerating the socio economic cause as it will have a sustained global impact. इस अलायंस के साथ India has managed to transition the two buzzwords. दो शब्द इन्होंने इंडिया ने उठाए, एक है इक्विटी और दूसरा है equality. Equity as well as equality. And this is inter और इंट्रा का अंतर है इक्विटी इक्वालिटी में, अमंग द वुमेन भी और among the male and female अगर हम देखें दोनों तरफ आपको इक्वालिटी चाहिए। एंड um, ठीक है ना।
Mainstreaming the gender equality and equity has been a key development area for the government of India. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बहुत बड़ा एक योगदान रहा है for mainstreaming this. And India बाकी कंट्रीज से बहुत आगे है, अगर हम अभी बात करें ना तो बाकी कंट्रीज से बहुत ज़्यादा आगे हैं। अ, यहाँ पे ऑथर ने एक दो आंकड़े भी दिए हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो, female enrolment in higher education has gone up by 28% in the last 10 years. Enrolment की बात करें science, technology, engineering, mathematics courses में तो वुमेन का शेयर इंडिया में 43% है, which is one of the highest enrolment among the world. इसके अलावा रूरल इंडिया में अगर हम बात करें तो participation of over 9 crore women, 83 lakh self help groups में है। This has improved the socio economic condition in the rural areas and it is a glimpse of the women led development that we are talking about, ठीक है ना। और याद रखिएगा इसमें जो, अ, जो, जो ये फोरम हमने बनाया है Alliance for Global Good Gender Equity and Equality, इसको इंडिया में कौन सी दो बॉडीज रन करेंगी, तो इसको Ministry of Women and Child Development along with the Confederation of Indian Industry, याद रखिएगा इन दोनों ने लॉन्च किया है, Ministry of Women and Child Development along with the Confederation of Indian Industry, लिख लेना CII और Ministry of Women and Child Development ने डावोस में किया है, Alliance for Global Good Gender Equity and Equality, ठीक है, इसका नाम याद रखना। और ये मल्टी स्टेक होल्डर, अ, मतलब ऑर्गेनाइजेशन में थिंक टैंक्स भी आएंगे, कंट्रीज भी आ सकती हैं, इंडस्ट्री भी आ सकता है, all they can collectively come and work for the empowerment of the women. तो that is a very good thing. Earth wide telescope confirms black holes shadow is real. तो याद रखिएगा अर्थ, सॉरी इवेंट हॉरिजॉन टेलीस्कोप, याद रखिएगा it's a global network of radio telescopes, ये एक साथ काम करते हैं, ग्लोबल नेटवर्क है ये रेडियो टेलीस्कोप्स का, इवेंट हॉरिजॉन टेलीस्कोप। अगर आपसे कोई पूछता है कि इवेंट हॉरिजॉन टेलीस्कोप क्या है, तो it's a global network of radio telescopes, it works together, ठीक है ना, global network of radio telescopes and it works together. इसने इमेज प्रोड्यूस की थी 2019 में ब्लैक होल की, एंड उसमें बेसिकली एक चीज़ थी कि शेडो बनता है कि नहीं ब्लैक होल का। तो इवेंट हॉरिजॉन टेलीस्कोप के जो, अ, फोटोग्राफ्स हैं उनको और क्लियर किया गया, उसमें ये पता चला है कि ब्लैक होल का शेडो, अ, है, है ना, there is a shadow of the black hole, so that is the first thing which you can remember. दूसरा यहाँ पे एक दो टर्म आए थे, जैसे एक टर्म आया था यहाँ पे कर्व ब्लैक होल्स का, तो मैंने पहले भी आपको पढ़ाया है, फिर बता दूं, curved black holes are the rotating black holes. अगर आपसे कर्व ब्लैक होल्स पूछता है that means rotating black holes, ये भी आप याद रखिएगा। I hope you got clarity regarding that as well. So all these things are important. And Supreme Court ने कहा है कि appointing a deputy chief minister is not a breach of constitution. तो एक पिटीशन गया था जिसके रिगार्डिंग उन्होंने ये चीज़ कही। तो I hope you got clarity. That is it for the day. Keep loving us, keep sharing us. Thank you, have a nice day.